हेलो बच्चों, आइए इस पर सवाल करते हैं जो हमसे ये बोल रहा है कि बहुत बढ़िया क्वेश्चन है बच्चों, ये बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, मतलब पूरी डीपीपी का सबसे बढ़िया अगर कोई आपके पास क्वेश्चन है बच्चों तो ये मैं इसी क्वेश्चन को रीड करूँगा, है ना। One of my favourite question DPP का। उसने बोला है कि हम एक लोहे की जिसकी ऊष्माधारिता दी हुई है, देखो उसने जूल और ग्राम में दिया है, मतलब ये विशिष्ट ऊष्माधारिता है, मोलर नहीं है क्योंकि ग्राम है, कि 10 ग्राम के टुकड़े को हम 100 डिग्री सेल्सियस ताप पर गर्म करके हम उसको 100 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं, उसने क्वेश्चन में बोला हुआ है, करके 27 डिग्री सेल्सियस ताप वाले 25 ग्राम जल जिसकी धारिता में हम डाला गया, तो तापीय साम्य का जल का था, मतलब देखो ऑब्वियस बात है जब दोनों को आप डालोगे तो एक टेम्परेचर पे दोनों फिक्स हो जाएँगे। तो कहना था हमारे पास देखो जितनी लोहे की हीट रही होगी बच्चों वो आपके पास पूरी की पूरी जल में ट्रांसफ़र हो गई होगी। तो आप यहाँ पे बोल सकते हो कि हमारे पास जो वही हीट जो देखो जो हीट आपकी लोहे से निकलेगी वही की पूरी हीट आपके पास क्या होगी बच्चों, जाके आपके पास जल में जल में उसको चली जाएगी। तो दोनों का हीट जो है, इसका जो हीट लॉस हुआ होगा, इसका जो हीट गेन होगा, दोनों आपका बराबर रहा होगा। और हीट का जो फॉर्मूला आपके पास होता है, हीट गेन या हीट लॉस, वो आपके पास हमारे पास एम सी डेल्टा टी आपके पास होता है। तो आपके पास जो क्यू आपके पास जो लोहा आयरन जिसने जो हीट लॉस की होगी, एग्जैक्टली वही हीट जो हमारे पास जो होगा बच्चों वो आपके पास एस टू ओ ने मतलब जल ने गेन किया होगा, दोनों का बराबर हो जाएगा, है ना। तो आप क्यू निकालो तो एम इसका मास कितना है बच्चों 10 ग्राम है, सी इसका हमारे पास क्वेश्चन में जीरो पॉइंट टू फाइव दिया हुआ है, डेल्टा टी इसका तापमान कम होगा, मतलब ये आपके पास 100 डिग्री सेल्सियस से कुछ टेम्परेचर को गेन करेगा। यहाँ पे इसका आपके पास मास कितना है 25 ग्राम आपके पास जल है, तो एम आपका 25 है। मैंने बोला था क्या बच्चों, देखो ये क्वेश्चन एम सी भी होता है और ये क्वेश्चन आपके पास एन सी भी होता है, बस अंतर सी देखो एन आप तब यूज़ करोगे जब आपके पास ये मोलर ऊष्माधारिता दी होगी जो हमने डीपीपी के क्वेश्चन में सॉल्व किया है, और ये सी आप एम कब यूज़ करोगे जब आपके पास ये क्वेश्चन में विशेष दिया होगा। दोनों को ध्यान रखना बच्चों, जल्दीबाजी माइनस मार्किंग मत कर देना, यूनिट में कंफ्यूज मत हो जाना। तो ये 25 और इसकी भी ऊष्माधारिता विशेष दी हुई है जो कि 4.2 है, और इसका टेम्परेचर बच्चों बढ़ा होगा तो 27 डिग्री सेल्सियस से मतलब ये इसका टेम्परेचर टी कुछ रहा होगा वो 27 पर है ना, तो हायर माइनस लोअर किया करो तो ये इसका बड़ा होगा तो हायर आपका यहाँ पे टी रहा होगा सत्ताईस। और दोनों टेम्परेचर बच्चों देखो दो, दोनों इक्विलिब्रियम में आएँगे, तापीय साम्य में आएँगे, दोनों का एक टेम्परेचर पे फिक्स हो जाने वाले हैं। इसी को आप सॉल्व करोगे 100 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास ये 45 हुआ होगा, है ना। या फिर आप एक काम करो ये पाँच दूना कर दो, इसको आप पाँच पाँच कर दो और दो से इसको मल्टीप्लाई करो तो ये आपके पास टू मतलब जीरो पॉइंट नाइन है ना, ये आपके पास जीरो पॉइंट नाइन रहा होगा, जीरो पॉइंट नाइन और ये आपके पास हंड्रेड माइनस टी रहा होगा, और ये आपके पास बच्चों हमारे पास पाँच दूना दस, पाँचों को बीस इक्कीस, आपके पास इक्कीस हो गया होगा और T T minus twenty seven रहा होगा, है ना। ये आपके पास हमारे पास पाँच, पाँच दूना दस, पाँचों को बीस और ये इक्कीस हो गया होगा।
है ना। अब इसको आप मल्टीप्लाई करोगे इधर से, ये आपके पास 900 हो गया होगा, 900 क्यों होगा, 90 होगा, तो ये आपके पास 90 हो गया होगा। और यहाँ पर आपके पास बच्चों ये हमारे पास माइनस ज़ीरो पॉइंट नाइन टी रहा होगा, ये आपके पास ट्वेंटी वन टी हुआ होगा और माइनस में twenty one into twenty seven रहा होगा। अब मैं क्या करता हूँ, ट्वेंटी इसको इधर इसको इधर ट्रांसफ़र करता हूँ, तो ये आपके पास हमारे पास नाइन्टी में plus twenty one into twenty seven हुआ होगा और यहाँ पे बच्चों ये आपके पास ट्वेंटी वन टी में plus zero point nine T हो गया होगा। आप सिंप्लीफाई करने के लिए आप टी जब निकालोगे तो ये आप इसको सॉल्व करो, तो आप नब्बे इक्कीस इंटू सत्ताईस करो तो twenty one into twenty seven आपके पास पाँच सौ सड़सठ रहा होगा, प्लस उसमें आपने नब्बे किया होगा तो छः सौ संतावन हो गया होगा। उस छः सौ संतावन में आप डिवाइड में बच्चों ट्वेंटी वन पॉइंट नाइन करोगे, तो इसमें आप डिवाइड करोगे ट्वेंटी वन पॉइंट नाइन, तो तीस के आसपास आपके पास बच्चों ये वैल्यू आपके पास निकल के आ रही है। तो थर्टी डिग्री सेल्सियस हमारे पास लोहे का और उसका जो साम्य ताप रहा होगा वो आपके पास हो गया होगा। अच्छा क्वेश्चन था, one of my favourite question था। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। ये लॉजिक आपको यहाँ पे ये चीज़ यहाँ पे लगानी चाहिए थी। Thank you.